जय हिंद everyone, welcome to Awakening Classes. आज के इस MCQ CUM REVISION session में Indian rivers and lakes related जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs हैं फॉर your exams, उन सबको हम कवर करेंगे। देखो, हम एक सीरीज लेके चल रहे हैं जिसमें हम JKSSB VLW और फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं उनको MCQ CUM REVISION के थ्रू प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ये हमारे फिफ्थ और सिक्स्थ लेक्चर है, तो आप हमारे प्रीवियस लेक्चर को भी देख सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Very first question is match the correct pairs. यहाँ पर कुछ रिवर्स के नाम दिए हैं, गोदावरी, भीमा, कृष्णा और तापी, और सामने उनकी ट्रिब्यूटरीज हैं, तो हमें इनको मैच करना है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये ट्रिब्यूटरीज के तो नाम हमने कभी सुने ही नहीं, वारना, धारना, पूर्णा, इंद्रानी। हमने तो गोदावरी की ट्रिब्यूटरीज सुनी थी जैसे वेन गंगा, पेन गंगा, मांजरा। कृष्णा की महा कृष्णा की जो हमने सुनी थी वो सुनी जैसे भीमा, तुंगभद्रा, बट ये तो नाम हमने कभी सुने नहीं। देखो सिंपल क्वेश्चन हम बहुत से कर चुके हैं, अब कुछ कम्प्लेक्स क्वेश्चन कर रहे हैं ताकि एग्जाम में अगर कम्प्लेक्स क्वेश्चन भी आए तो उसके लिए भी हम प्रिपेयर हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर देखो, गोदावरी की जो अगर हम देखें, गोदावरी की ट्रिब्यूटरी जो है वो है धारना, ठीक है। भीमा की जो ट्रिब्यूटरी है, भीमा की है इंद्रायणी, तो भीमा इंद्रायणी जो है वो भीमा की ट्रिब्यूटरी है। कृष्णा जो है, कृष्णा कृष्णा की ट्रिब्यूटरी कौन सी है, वारना, और तापी की ट्रिब्यूटरी कौन सी है, पूर्णा, ठीक है। तो गोदावरी की धारना है, भीमा की इंद्रायणी है, कृष्णा की वारना है और तापी की पूर्णा है। तो ये आपने याद रखना है। आई I know ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, अभी डिफिकल्ट है, बट आपको ये प्रिपेयर करना है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए का टू, बी का फोर। तो ए का टू बी का फोर देख लेते हैं कहां पर है, तो ऑप्शन थ्री हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर कुछ समझ लेते हैं। देखो जैसे गोदावरी है, गोदावरी कहाँ से आपको ओरिजिनेट कहाँ से होती है, आपको पता है गोदावरी ओरिजिनेट होती है महाराष्ट्र के नासिक से। इसको दक्षिण गंगा भी कहते हैं। पेनिनसुलर इंडिया, जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया है, ये वाला पोर्शन है नीचे वाला, इसकी सबसे बड़ी रिवर जो है वो गोदावरी ही है, इसको दक्षिण गंगा भी कहते हैं। इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं गोदावरी की, याद रखना, जैसे वेन गंगा, पेन गंगा, मांजरा, पूर्णा, प्राणहिता, ये सारी क्या है, गोदावरी की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं। ये आपने याद रखना, this is very important for your exam. Second, अगर हम कृष्णा की बात करें, देखो कृष्णा रिवर भीमा में इसलिए नहीं डिस्कस कर रहा क्योंकि भीमा इतनी इंपॉर्टेंट रिवर नहीं है। भीमा को आपने याद रखना है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है, कृष्णा की ही ट्रिब्यूटरी है। अब कृष्णा जो है वो सेकंड लॉन्गेस्ट है कहाँ की, साउदर्न इंडिया की सेकंड लॉन्गेस्ट है कृष्णा। कृष्णा जो है वो भी कहाँ से ओरिजिनेट होती है, महाराष्ट्र से ओरिजिनेट होती है, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से ये ओरिजिनेट होती है, आपने याद रखना कहाँ से, महाबलेश्वर से ओरिजिनेट होती है हमारी कृष्णा रिवर। इसकी ट्रिब्यूटरीज कौन सी, एक तो भीमा आ गया, मैंने आपको बता दी भीमा इसकी ट्रिब्यूटरी है। एक इसकी ट्रिब्यूटरी है तुंगभद्रा, तुंगभद्रा भी इसकी ट्रिब्यूटरी है, मूसी रिवर भी इसकी ट्रिब्यूटरी है, आपने याद रखना है, और वारना भी इसकी ट्रिब्यूटरी है जो आज हमने डिस्कस किया। तो these are the important tributaries of Krishna. और तापी क्या है, एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जो नर्मदा से प्रोड्यूस होती है, ये आपने याद रखना, ओरिजिनेट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following dam is not located over the river Chambal. इनमें से कौन सा डैम है जो चंबल रिवर पे लोकेटेड नहीं है, मतलब उसको छोड़ के बाकी सब चंबल रिवर पे होंगे, वो एक ऐसा डैम है जो चंबल रिवर में नहीं है। गांधी सागर, हीराकुड, जवाहर सागर डैम और राणा प्रताप सागर डैम। तो इसका आंसर है हीराकुड डैम। आपको पता है हीराकुड डैम कहां पर है, ओडिशा में, और किस रिवर पे है, महानदी पे। किस रिवर पे है? महानदी पे। ये चीज आपने याद रखनी। इसको छोड़ के जो तीनों नाम दिए ना, गांधी सागर, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर, ये तीनों डैम जो हैं वो किस पे हैं? चंबल रिवर पे, आपने याद रखना है। हीराकुद डैम की बात करें तो हीराकुद डैम जो है ना वो लॉन्गेस्ट अर्थन डैम है वर्ल्ड का, तो आपने याद रखना है लॉन्गेस्ट अर्थन डैम अगर आपको कोई पूछे वर्ल्ड का वो कौन सा है, हीराकुद डैम है। ये नियर अबाउट 15 किलोमीटर लॉन्ग है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तो कौन सी रिवर पे है? महानदी पे, और कौन सी स्टेट में है? ओडिशा में है, इंडिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following is the correct sequence of river length. देखो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि रिवर्स को लगाओ इस तरह से कि नॉर्थ टू साउथ लगा दो, ईस्ट टू वेस्ट लगा दो, कभी ये पूछा जाता है लॉन्गेस्ट टू शॉर्टेस्ट लगा दो, तो सबसे लंबी कौन सी और सबसे शॉर्ट कौन सी है, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन का आंसर आप इजीली कर सकते हो। आप सबको पता है गंगा जो है इंडिया की लॉन्गेस्ट रिवर है, तो पहला तो नंबर पे तो गंगा ही आएगी। उसके बाद ये दोनों में कंपटीशन है। अब गंगा के बाद गोदावरी आती है या यमुना आती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। देखो इसका आंसर है ऑप्शन वन, सबसे लंबी रिवर हमारी इंडिया की गंगा है, ठीक है। इंडिया की बात करें जो इंडिया के अंदर ही फ्लो करती है गंगा है, उसकी लेंथ है 25 25 किलोमीटर, 2525 किलोमीटर गंगा की लेंथ है। उसके बाद आ जाती है गोदावरी, जिसको दक्षिण गंगा कहते हैं, उसकी लेंथ है 1465 किलोमीटर, ठीक है। कृष्णा की लेंथ की अगर बात करें वो है 1400 किलोमीटर और यमुना की है 1376 किलोमीटर। तो देख लो सबसे बड़ी कौन सी है, गंगा, गोदावरी, कृष्णा और यमुना, ये आपने याद रखना है। एग्जाम में सबकी आपने लेंथ नहीं याद रखनी है, गंगा की देख लेना, गोदावरी की देख लेना, इससे ज्यादा ये याद नहीं रखनी, बस सीक्वेंस आपको पता होनी चाहिए कि गंगा सबसे बड़ी जो लंबी जो है रिवर है वो इंडिया की, आपने याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट। और गंगा कहाँ से ओरिजिनेट होती है आप सबको पता है, गंगोत्री ग्लेशियर से। इसमें कुछ ज्यादा बताने वाला नहीं है, गंगोत्री ग्लेशियर से उत्तराखंड से ये प्रोड्यूस होती है और डिस्ट्रिक्ट उत्तरकाशी है, ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The Koyna, Tungabhadra and Bhima rivers are the major tributary of which of the following. ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं? कोयना, तुंगभद्रा, भीमा। अभी तो बताया मैंने आपको ये किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी। इसको छोड़ के और भी हैं, ठीक है, जैसे मूसी भी मैंने आपको बताया था, और भी देख लो दूध गंगा भी होती है इसकी ट्रिब्यूटरी, दूध गंगा भी इसी की ट्रिब्यूटरी है, आपने याद रखना है। दूध गंगा भी किसकी ट्रिब्यूटरी है, कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है। पंचगंगा भी है, माल प्रभा, ये इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, माल प्रभा भी किसकी ट्रिब्यूटरी है, कृष्णा की, ठीक है। दूध गंगा हो गया, पंचगंगा हो गया, मूसी हो गया, माल प्रभा हो गया, कोयना, तुंगभद्रा, भीमा, ये सब किसकी ट्रिब्यूटरी है, कृष्णा के ट्रिब्यूटरी। ये इंपॉर्टेंट जो रिवर्स है ना, इनकी ट्रिब्यूटरीज के रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। कई बार ये भी पूछा जाता है लेफ्ट बैंक कौन सी है, राइट बैंक कौन सी है, तो ये सारी चीजें मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में कवर करी हुई हैं, तो आप उन लेक्चर्स को रेफर करो तो कोई भी डाउट आपको नहीं रहेगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following river does not originate in India? इनमें से कौन सी रिवर ओरिजिनेट नहीं होती इंडिया में? नॉट लिखा हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र या गोदावरी। देखो गंगा भी इंडिया में ओरिजिनेट होती है, यमुना भी, यमुना यमुनोत्री ग्लेशियर, गंगा गंगोत्री ग्लेशियर, गोदावरी भी महाराष्ट्र के नासिक से, बट महाराष्ट्र ब्रह्मपुत्र जो है सॉरी वो इंडिया में ओरिजिनेट नहीं होती है। ब्रह्मपुत्र कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तिब्बत से ओरिजिनेट होती है। कहाँ से? तिब्बत से। कौन से ग्लेशियर से? चीमा युंगडुंग ग्लेशियर। तो नाम याद रखना, चीमा युंगडुंग ग्लेशियर, ये इस ग्लेशियर का नाम है तिब्बत में, जहां से क्या प्रोड्यूस होती है, जहां से ओरिजिनेट होती है हमारी ब्रह्मपुत्रा रिवर, ठीक है। ये कैलाश रेंज का पार्ट है, मानसरोवर लेक के पास है ये, ठीक है, तिब्बत। और तिब्बत में इसको क्या बोलते हैं ब्रह्मपुत्रा को? तिब्बत में ब्रह्मपुत्रा को बोलते हैं सैंगपो। क्या बोलते हैं? सैंगपो। सैंगपो का मतलब होता है प्यूरिफायर, ठीक है, प्यूरिफायर इसका मतलब होता है। ये पूछा जाता है एग्जाम में कि ब्रह्मपुत्रा को तिब्बत में क्या बोलते हैं, सैंगपो। सैंगपो का मतलब क्या होता है? प्यूरिफायर, ये आपने याद रखना है। अब तिब्बत में इसकी एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है, तिब्बत में है वो, ठीक है, तिब्बत वगैरह चाइना वगैरह एरिया में इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है रैंगो सैंगपो। तो ये आपने याद रखना है, रैंगो सैंगपो। ये किसकी ट्रिब्यूटरी है आपको पूछ ले तो ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी है इन तिब्बत रीजन, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, अब जब ये ब्रह्मपुत्रा इंडिया में एंटर हो जाती है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश से इंडिया में एंटर हो जाती है, इसको दिहांग बोलना स्टार्ट कर देते हैं। फिर बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज इसमें मिलती हैं और बाद में ये ब्रह्मपुत्रा बन जाती है असम में आते आते। तो ब्रह्मपुत्रा की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज इंडिया में कौन सी है, आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज देख लेते हैं, पहले लेफ्ट बैंक देख लेते हैं। Left bank, left bank tributaries क्या होती है? देखो जैसे ये रिवर जा रही है ना, ये रिवर अगर कोई यहाँ से यहाँ पर फ्लो करी है तो जो इस तरफ से मिलेंगी वो इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज होंगी, जो लेफ्ट तरफ से मिलेंगी वो इसकी लेफ्ट बैंक हो जाएंगी, ये राइट बैंक हो जाएंगी, ये लेफ्ट बैंक हो जाएंगी, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। हमने ब्रह्मपुत्रा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज देखनी है, तो लेफ्ट बैंक है जैसे आपने याद रखना है दिबांग, ठीक है, दिबांग इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, सिकांग और लोहित, ये तीन इंपॉर्टेंट इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, लेफ्ट बैंक है। और राइट बैंक अगर इंपॉर्टेंट की बात करें तो वो कौन सी है, जैसे तीस्ता हो गया, तीस्ता मानस हो गया, सुबनसिरी हो गया, मानस हो गया, सुबनसिरी हो गया, सुबनसिरी कामंग हो गया, ठीक है, कामंग हो गया, ये सारी इसकी क्या है, राइट बैंक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी। एक सकोश भी होती है, ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ ब्रह्मपुत्रा रिवर के बारे में हमने देख लिया। ब्रह्मपुत्रा रिवर तिब्बत में ओरिजिनेट होती है चीमा युंगडुंग ग्लेशियर से, इसको तिब्बत में सैंगपो बोलते हैं जिसका मतलब होता है प्यूरिफायर। वहां पर इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी का नाम रैंगो सैंगपो है। इंडिया में अरुणाचल प्रदेश से एंटर करती है, दिहांग इसका तब नाम होता है। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी इसकी दिबांग, सिकांग, लोहित है और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी इसकी तीस्ता, मानस, सुबनसिरी, कामंग और संकोश है। ये चीजें आपने याद रखनी है, very important for your exam. So next question पे मूव करते हैं। Sabarmati river originate from which of the following Indian state? तो साबरमती रिवर कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट होती है? यूपी से, गुजरात से, बंगाल से और राजस्थान से। देखो साबरमती रिवर अरावली हिल्स से निकलती है, ठीक है, अरावली हिल्स। अरावली हिल्स कहाँ पर है? राजस्थान में। कहाँ पर है? राजस्थान में। तो राजस्थान में साबरमती रिवर जो है वो ओरिजिनेट होती है अरावली हिल्स से, और ये वेस्ट फ्लोइंग है, ये याद रखना है, वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। वेस्ट फ्लोइंग क्या होती है? जो वेस्ट वाली तरफ जाती है, मतलब जो अरेबियन सी वाली तरफ जाती है। ये हमारा इंडिया का जो मैप है ना, देखो ये हमारा इंडिया, देखो मेरी ड्राइंग बहुत ऐसे वीक है तो मैं ऐसे इन शॉर्ट बना देता हूँ। ये हमारा अरेबियन सी है लेफ्ट तरफ, और राइट तरफ हमारा बे ऑफ बंगाल। तो जो वेस्ट तरफ जाएंगे वो अरेबियन सी में जाएंगे, जो राइट तरफ जाएंगे वो बे ऑफ बंगाल में जाएंगे। ये चीजें आपने याद रखें। तो ये एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है साबरमती, ये आपने याद रखना है। अरावली हिल से ओरिजिनेट होती है राजस्थान से। और देखो एक और फैक्ट यहाँ पे बता देता हूँ, यही क्योंकि फिजियोग्राफिक डिवीजन भी है, अराइव अरावली हिल्स की ही एक्सटेंशन हैं दिल्ली में, जिनको बोलते हैं रायसीना हिल्स। क्या बोलते हैं? रायसीना हिल्स। इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा जो प्रेसिडेंट हाउस है ना, राष्ट्रपति भवन, वो रायसीना हिल्स पे है। रायसीना हिल्स क्या है? अरावलीज की ही एक्सटेंशन है दिल्ली में, तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, with the help of map समझेंगे। हर शिफ्ट में जेकेपीएसआई की मैक्सिमम शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था, कभी एक पूछ लिया, एक प्रयाग पूछ लिया, कभी दूसरा प्रयाग पूछ लिया, तो ये इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। Which one of the following is the place of the confluence of Alaknanda and Bhagirathi? देखो अलकनंदा और भागीरथी जिस जगह पे मिलते हैं वो कौन सा प्रयाग है? प्रयाग वो जगह होती है जहां पर रिवर्स मिलते हैं, ठीक है। विष्णु प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग या देव प्रयाग, इसका आंसर मैं बता, देखो इसका आंसर है देव प्रयाग, ठीक है। बट हम इसको समझेंगे ध्यान से। देखो अब ये अलकनंदा और भागीरथी क्या है, आप समझो ये दोनों गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं। किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं? गंगा की। ये आगे जाके क्या बनाती हैं? गंगा बनाती हैं, ठीक है। अब देखो जो भागीरथी है, अगर हम उसकी बात करें, यहाँ पर मैप से समझते हैं। देखो ये देखो गंगोत्री ग्लेशियर है ना, जो गंगोत्री ग्लेशियर, देखो आपको पता है उत्तराखंड में चार धाम है, ठीक है, छोटा चार धाम जिसे हम कहते हैं, उत्तराखंड में छोटा चार धाम है। ऐसे तो चार धाम, चार कौन से हैं? एक तो आ गया यही केदारनाथ बद्रीनाथ वाला, एक सोना सोमनाथ टेम्पल आ गया गुजरात वाला, एक रामेश्वरम में आ गया, ठीक है, और एक हमारा जगन्नाथपुरी वाला टेम्पल ओडिशा में आ गया। ये तो मेन चार धाम है। बट जो छोटा चार धाम है उत्तराखंड में वो कौन सा है? यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। अब देखो यहां से आपने समझना है, गंगोत्री ग्लेशियर से क्या निकलती है? भागीरथी। गंगोत्री ग्लेशियर से क्या निकलती है? भागीरथी। और भागीरथी में कोई और ट्रिब्यूटरीज नहीं मिलती है, ये आपने याद रखना, इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज इसकी नहीं है। बट ये जो बद्रीनाथ है ना, बद्रीनाथ, बद्रीनाथ से एक रिवर निकलती है, बद्रीनाथ से एक रिवर निकलती है जिसको हम बोलते हैं अलकनंदा। क्या बोलते हैं? अलकनंदा। आपने ये याद रखना है। वो कहां से निकलती है? बद्रीनाथ से, ठीक है। जब इसमें धौली गंगा मिलती है, धौली गंगा मिलती है, वो कौन सी जगह है? विष्णु प्रयाग। क्या बोलते हैं उसको? विष्णु प्रयाग। देखो अलकनंदा पे जब धौली गंगा मिलेगी उसको क्या बोलेंगे? विष्णु प्रयाग। देखो ये याद रखना, भागीरथी में कोई नहीं मिल रही। अगर एग्जाम में ये बोला हुआ है कि भागीरथी में ये मिल रही है तो वो नहीं है सही, अलकनंदा पे मिलती है ट्रिब्यूटरीज। तो अलकनंदा में जहां पर धौली गंगा मिलती है उसको क्या बोलते हैं? विष्णु प्रयाग। फिर अलकनंदा आगे आ गई, अलकनंदा आगे आ रही है, ये देखो आगे आके जब इसमें नंदाकिनी मिलेगी, नंदाकिनी मिलेगी तो इस जगह का नाम क्या है? नंद प्रयाग। क्या नाम है इसका? नंद प्रयाग। फिर देखो अलकनंदा आगे आ रही है, फिर इसमें पिंडर नदी मिलेगी, पिंडर गंगा मिलेगी। क्या मिलेगी? पिंडर गंगा। इसका नाम क्या पड़ जाएगा? करण प्रयाग। क्या पड़ जाएगा? करण प्रयाग। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना। सबसे पहले अलकनंदा आ रही है, धौली गंगा पड़ी तो उस जगह का नाम है विष्णु प्रयाग। फिर अलकनंदा आ रही है, नंदाकिनी मिली, उसका नाम है नंद प्रयाग। फिर अलकनंदा आ रही है, पिंडर मिली, उसका नाम है करण प्रयाग। क्या नाम है? करण प्रयाग। फिर केदारनाथ से एक रिवर आती है जिसका नाम है मंदाकिनी। क्या नाम है? मंदाकिनी। वो कहां से आती है? केदारनाथ से। वो जहां पर अलकनंदा में मिलती है उसका नाम है रुद्र प्रयाग। ये पूछा जाता है एग्जाम में बहुत बार। तो मंदाकिनी जहां पर अलकनंदा में मिलती है उसका नाम है रुद्र प्रयाग। फिर क्या होता है, अलकनंदा आगे आती है और यहाँ से भागीरथी आ रही होती है, ये दोनों आपस में मिलते हैं देवप्रयाग में। कहाँ मिलते हैं? देवप्रयाग में। फिर यहाँ से समझो, यमुनोत्री से निकलती है यमुना, और ये गंगा और यमुना आपको पता है आगे जाके कहाँ पर मिलती हैं? प्रयागराज में। तो ये आपने याद रखना है, ठीक है, प्रयागराज में ये मिलती हैं, इलाहाबाद में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रयाग थे जो मैंने आपको बता दिए, इंपॉर्टेंट है फॉर योर एग्जाम। ये पीडीएफ में शेयर करता हूँ टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप देख लेना, ये फोटो की पिक्चर अपने दिमाग में एक बार बना लेना, फिर क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which river of India is called Vriddha Ganga? India की कौन सी रिवर जिसको वृद्ध गंगा बोलते हैं? देखो वृद्ध गंगा बोलते हैं, दक्षिण गंगा बोलते हैं, ये एक ही रिवर है, किसको बोलते हैं हम? गोदावरी को। तो गोदावरी को बोलते हैं वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा, ये चीज आपने याद रखनी है। ये लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, पेनिनसुलर इंडिया की, पेनिनसुलर इंडिया की सबसे बड़ी रिवर है, लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर जो है आपने याद रखना है कौन सी है? गोदावरी। और सेकंड लॉन्गेस्ट आफ्टर गंगा, वो चीज हम पहले ही देख चुके हैं। ये कहाँ से निकलती है? महाराष्ट्र से निकलती है, ऑलरेडी एक्सप्लेन, नासिक डिस्ट्रिक्ट त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, ठीक है। और तेलंगाना में भी जाती है, कहाँ कहाँ से फ्लो करती है ये भी पूछ लेते हैं कई बार, कौन कौन सी स्टेट से फ्लो करती है। महाराष्ट्र से फ्लो करती है, तेलंगाना से फ्लो करती है, आंध्र प्रदेश से फ्लो करती है और छत्तीसगढ़ से फ्लो करती है। ये आपने याद रखना है, कहाँ से फ्लो करती है? छत्तीसगढ़ से। तो ये गोदावरी का मैंने आपको ट्रैक भी बता दिया, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ से ये क्या करती है? फ्लो करती है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Majuli is a river island, ठीक है, मजूली एक रिवर आइलैंड है, किस रिवर पे है? ठीक है, लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है, याद रखना, largest riverine island of the world, पूरे वर्ल्ड में रिवर का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? मजूली आइलैंड है, ठीक है। और ये कौन सी रिवर में है आपने बताना है, ब्रह्मपुत्रा, गोदावरी, नर्मदा या तापी, कहां पर है? ब्रह्मपुत्रा में है ये, असम में, ठीक है। Largest riverine island on the world is Majuli, और कहां पर है? ब्रह्मपुत्रा रिवर में, कहां पर है? असम में, ये आपने याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Dash is not a tributary of Ganga, इसमें से गंगा की ट्रिब्यूटरी कौन सी नहीं है? यमुना तो है, हम अभी देख के आए। देन सतलज, दामोदर सन, देखो दामोदर सन भी इसकी ट्रिब्यूटरी है गंगा की। सतलज जो है वो गंगा की ट्रिब्यूटरी नहीं है, वो इंडस की ट्रिब्यूटरी है, आपको पता है इंडस की ट्रिब्यूटरी है, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज और भी हैं, ये पांच इंपॉर्टेंट हैं। तो ये किसकी ट्रिब्यूटरी है? इंडस की ट्रिब्यूटरी है, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। These are the simple questions, अगर आप मेरे लेक्चर्स फॉलो कर रहे हो rivers and lakes से रिलेटेड तो आपके ये इजी कवर हो जाएंगे। देखो मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, लेक्चर्स को जरूर देखना। लेक्स के रिलेटेड तो मैंने एक डेडिकेटेड लेक्चर लाया था जिसमें जितने भी लेक्स से रिलेटेड क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, चाहे वो जे एंड के के लेक्स होंगे या इंडिया के लेक्स होंगे या वर्ल्ड की भी इंपॉर्टेंट लेक्स, वो सारे मैंने उसमें एक्सप्लेन करे हुए हैं, ठीक है। और मैं एक चीज आपको और रिकमेंड करूंगा, जब मैं पढ़ाता हूँ एक पेन नोटबुक साथ लेके बैठा करो और जहां पर आपने अपना कंटेंट लिखा हुआ है वहां पर इन चीजों को ऐड करते जाया करो, जो आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। Which is the longest dam in the world, बार बार बताने की जरूरत नहीं है, I have already explain to you कि लॉन्गेस्ट डैम वर्ल्ड का कौन सा है। लॉन्गेस्ट डैम है हीराकुद डैम, उड़ीसा में महानदी रिवर पे है, तो ये चीज मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
Indira Sagar dam is located in which of the following state. तो इंदिरा सागर डैम कौन सी स्टेट में है? ठीक है, राजस्थान, पंजाब, गुजरात, हिमाचल प्रदेश और नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर है नन ऑफ द अबव, क्योंकि इंदिरा सागर डैम इनमें से किसी में नहीं है। इंदिरा सागर डैम मध्य प्रदेश में है और कौन सी रिवर में है? नर्मदा रिवर के ऊपर है। ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। इंदिरा सागर डैम नर्मदा रिवर पे है और कहां पर है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। डैम के रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Srisailam hydro electric power plant ये कौन सी रिवर पे है? Srisailam hydro electric power plant Tungabhadra में है, पन्ना में है, कृष्णा में है या गोदावरी में है? तो किसमें है ये? कृष्णा रिवर में है, आंध्र प्रदेश में श्रीशैलम हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम, ये आपने याद रखना। देखो डैम के रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट डैम बता देता हूँ। जैसे भाखड़ा नंगल है, भाखड़ा नंगल डैम जो है, भाखड़ा नंगल वो किस पे है? सतलज पे। कहां पर है? सतलज रिवर के ऊपर है, हिमाचल प्रदेश में, ये आपने याद रखना है। टेहरी डैम जो हाईएस्ट डैम है हमारा, टेहरी डैम जो हमारा हाईएस्ट डैम है वो कहां पर है? वो उत्तराखंड में है, भागीरथी के ऊपर। कहां पर है? भागीरथी रिवर के ऊपर है उत्तराखंड में, तो ये आपने याद रखना है टेहरी डैम के रिलेटेड। नेक्स्ट अगर हम बात करें, एक है नागार्जुना सागर डैम, वो भी कृष्णा रिवर पे है। नागार्जुना सागर डैम जो है वो भी कृष्णा रिवर पे है, आपने याद रखना है, आंध्र प्रदेश में ही है वो भी, तो कृष्णा रिवर पे ही है नागार्जुना सागर। जैसे श्रीशैलम भी कृष्णा रिवर पे है, नागार्जुना सागर भी कृष्णा रिवर में। उसी तरह कल हमने अपने लेक्चर्स में देखा था सरदार सरोवर डैम के बारे में मैंने आपको बताया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल का वहां स्टेचू भी है ना, स्टेचू ऑफ यूनिटी। तो सरदार सरोवर डैम कहाँ पर होगा? गुजरात में होगा, और कौन सी रिवर पे है? नर्मदा रिवर के ऊपर। ये इंपॉर्टेंट है, आपने याद रखना। इसी तरह कोयना जो है वो कोयना रिवर के ऊपर है महाराष्ट्र में। तो ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन करे हुए हैं, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो मैंने आज आपको वापस एक्सप्लेन कर दी। Which of the following dams is located in Karnataka? इनमें से कौन सा डैम कर्नाटका में है आपको बताना है। तुंगभद्रा, गांधी सागर, श्रीशैलम, मुलियापर डैम एटसेट्रा। देखो श्रीशैलम तो हमने अभी देखा आंध्र प्रदेश में, इसका आंसर तुंगभद्रा डैम। तुंगभद्रा डैम जो है वो कहां पर है? कर्नाटका में, और तुंगभद्रा रिवर पे है। कौन सी रिवर पे है? तुंगभद्रा, नाम से ही पता चलता है। तुंगभद्रा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? मैंने अभी आपको बताया किसकी ट्रिब्यूटरी है, ये कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। देखो अगर तो आप ये पहली बार सीधा रिवर्स लेक्स इस लेक्चर में आ गए हो तो ये आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा, बट जिन्होंने पढ़ा हुआ है वो रिवीजन के लिए उनको समझ आ रहा होगा कि ये चीजें मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है। बार बार इजी सेम क्वेश्चन करने का कोई फायदा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Ban Sagar dam is located on which river? तो बन सागर डैम कौन सी रिवर पे है? महानदी, कृष्णा, सन या शरावती। तो सन रिवर पे हमारा बन सागर डैम, ये आपने याद रखना है, मध्य प्रदेश में है। सन रिवर क्या है? गंगा की ट्रिब्यूटरी है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। Tehri dam is situated at the confluence of which river? तो टेहरी डैम आपको पता है उत्तराखंड में हाईएस्ट डैम है, ये कौन सी रिवर के कॉन्फ्लुएंस में है? भागीरथी, बीलगंगा, बिलंगा जिसे कहते हैं, भागीरथी अलकनंदा, अलकनंदा वैनगंगा, बानस या खारी। तो आपको पता है एक तो भागीरथी पे है, आपको पता है भागीरथी में कौन सी गंगा मिलती है, वहां पर ये टेहरी डैम है, तो भागीरथी में बिलंगा जब मिलते हैं, बिलंगा भागीरथी की ही ट्रिब्यूटरी है। तो टेहरी डैम कहां पर है? उत्तराखंड में, जहां पर भागीरथी और बिलंगा मिलती है। टेहरी डैम बहुत न्यूज में था, उत्तराखंड में लैंडस्लाइड वगैरह हो गए थे, तो उसमें भी उस इम्पैक्ट पड़ा था। तो ये चीजें इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट लेक से रिलेटेड देख लेते हैं, but highly recommend to you, description में भी डाल दूंगा कि लेक्स की वीडियो जरूर देखना, उसमें हाईएस्ट, लॉन्गेस्ट, डीपेस्ट सब कुछ मैंने कवर करा हुआ है। जिस भी एंगल से लेक के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है सारा मैंने कवर करा है। Which among the following lakes is known as the only floating island lake in India? India में एक ही फ्लोटिंग, फ्लोट करने वाला आइलैंड लेक है, ठीक है, वो कौन सा है? लोकतक, पुलिकट, चिलिका या कोलेरू? तो कौन सा लेक है? लोकतक लेक है हमारा मणिपुर में। आपको पता है मणिपुर में मैंने पढ़ाया भी था, फुमदीज, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है वहां पर है। तो ये सारा कहाँ पर है? लोकतक लेक है। लोकतक लेक कहाँ पर है? मणिपुर में, ठीक है। चिलिका लेक आपको पता है उड़ीसा में लेक है, लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक है हमारा इंडिया का, तो आपने ये याद रखना। Next, Lonar lake is situated in the state of, Lonar lake कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, ठीक है, महाराष्ट्र की बुल्दाना डिस्ट्रिक्ट में, महाराष्ट्र की बुल्दाना डिस्ट्रिक्ट में हमारा जो लोनार लेक, ये क्रेटर लेक है। क्रेटर लेक क्या होता है? बाहर से कुछ आया होगा तो वो जब गिरा तो मेट्रॉइड वगैरह गिरा तो उससे एक लेक की फॉर्मेशन हुई, that is known as crater lake. तो ये कहाँ पर है? लोनार लेक महाराष्ट्र में, आपने याद रखना है। Where is Sasthamkotta lake known as queen of lakes located? तो देखो दो क्वेश्चन कवर हो गए। शस्तामकोटा लेक को क्वीन ऑफ लेक्स बोलते हैं, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और कौन सी स्टेट में है? गुजरात में है, केरला में है, कर्नाटका में है या महाराष्ट्र में? कहां पर है? केरला में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। देखो ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाए हुए हैं, दो तीन क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 20, 21, 22 ये आपके लिए होमवर्क है, आप इनको ध्यान से देख लो। तो ये एग्जाम में आप, आपने इनका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है मुझे, 20 क्वेश्चन का भी, 21 का भी और 22 का भी। और इस लेक्चर की पीडीएफ जो है हम अपने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर लेंगे, उसको आप ज्वाइन करें। देखो वहां पर ज्वाइन करने का ये फायदा, हम डेली मॉर्निंग में आपको टारगेट देते हैं, आपने दिन को क्या पढ़ना है, ठीक है, उसके रिलेटेड कंटेंट भी प्रोवाइड करते हैं। और इवनिंग में उसी के रिलेटेड MCQ CUM REVISION सेशन आया, जैसे आज ये आया तो आपको डे टाइम में प्रिपेयर करना और शाम को टेस्ट देना, आपकी प्रिपरेशन हो रही है। हर दिन एक टॉपिक जो है हम JKSSB FA और VLW का उठाते हैं, ठीक है। So this is very important. बहुत जल्दी हम JKSSB VLW के लिए, मैथ्स के लिए, इंग्लिश, कंप्यूटर, इन सब की क्लासेस स्टार्ट करें, तो आप चैनल में जरूर विजिट करें, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, इंस्टाग्राम हैंडल को भी ज्वाइन करें, वहां पर डेली करंट अफेयर्स मिलता है। और 6 महीने के करंट अफेयर्स का हमने मैराथन सेशन भी बनाया हुआ है, उसको भी आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you so much for watching.